लौकिक दुनिया में माबाप के रण से बच्चे मुक्त हो जाते हैं क्या नहीं हो पाते ऐसे ही ये बेहद के माबाप हैं उनके रण से बच्चे वो ही मुक्त होते हैं जो धर्मराज की सजाएं नहीं खाते नहीं तो सजाएं खा जाते हैं धर्मराज की सजाएं कौन नहीं खाते हैं वो अश्टदेव क्यों सजाएं नहीं खाते हैं क्योंकि जब से ग्यान में आते हैं तब से एक शिव बाबा दूसरा नकोई बाप बाप नहीं माता माता नहीं हमारा बाप शिव बाबा ही है हमारी माता शिव बाबा ही है हमारा फिता शिव बाबा ही है हमारा पती शिव बाबा ही है सबसंबंध एक के साथ सो परसेंट निभाते हैं इसलिए दर्मराज की सजाओं से मुक्त हो जाते हैं वो सारा रेन चुकाए देते हैं ईश्वरिय सेवा करके ऐसी ईश्वरिय सेवा जो दूसरे करेंगे तो जरूर माबाप के रन से मुक्त हो जाएंगे